हेलो दोस्तों, welcome to Decode Indian. I hope आप सभी अच्छे हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, जैसा कि आपको पता है कि अगस्त मंथ के कुछ आरबीआई सर्कुलर को हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं लेक्चर वन में। तो आज के इस लेक्चर में हम जो रिमेनिंग सर्कुलर्स है उसको डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ कुछ हम कंप्लीट डायरेक्शंस को भी पढ़ेंगे जिसमें बहुत सारा प्रोविजंस है, तो हो सकता है कि लेक्चर का जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाए, तो इस केस में हम इसको पार्ट्स में अपलोड कर देंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी डिले के। और अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से जाकर के आप इस लेक्चर का और आने वाला जितना भी लेक्चर है उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहला सर्कुलर कौन सा है। यहाँ पे जो हमारे पास सबसे पहला सर्कुलर है ये है 12 अगस्त 2024 का, Housing Finance Companies के लिए जो regulatory framework है उसको यहाँ पे रिव्यू किया गया है। और Housing Finance Companies और NBFCs के लिए जो रूल्स है, रेगुलेशन है, उसको हार्मोनाइज किया गया है। सिंपली अगर मैं आपको बताऊं तो इस सर्कुलर के थ्रू Housing Finance Companies के लिए रिवाइज्ड regulatory framework जारी किया गया है, ताकि Housing Finance Companies के लिए जो रूल्स है, जो रेगुलेशन है, उसको NBFCs के लिए जो रूल्स है उसके साथ अलाइन किया जा सके, उसके सिमिलर किया जा सके। तो इस उद्देश्य से इस सर्कुलर को इशू किया गया है। ओके, नाउ देखिए इस सर्कुलर में तो बहुत सारा प्रोविजंस है, क्योंकि ये पूरा regulatory framework जारी किया गया Housing Finance Companies के लिए। यहाँ पे एक दो प्रोविज़न का बात नहीं किया गया है, पूरा regulatory framework जारी किया गया है, तो इसमें बहुत सारा प्रोविज़न है, तो उसको तो हम डिस्कस करेंगे ही। ओके, और पहले ही मैं बता देती हूँ कि इस सर्कुलर को डिस्कस करने में थोड़ा समय लग सकता है। ओके, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। और शुरू करने से पहले यहाँ पे हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि Housing Finance Companies होता क्या है। वैसे तो इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है। देखिए Housing Finance Companies क्या होता है, ये स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होता है जो कि प्राइमरीली क्या करता है, जो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ होता है उसको परचेज करने के लिए, उसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए, उसके रिनोवेशन के लिए आपको लोन्स प्रोवाइड करता है। मान लीजिए कि आपको कोई अपार्टमेंट परचेज करना है या फिर कोई फ्लैट आपको परचेज करना है, तो उसके लिए Housing Finance Companies आपको लोन प्रोवाइड करता है। आपके पास पहले से लैंड है, उसके ऊपर आपको बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करना है, तो उसके लिए ये लोन्स प्रोवाइड करता है। आपके पास पहले से घर है और उसको आपको ठीक करवाना है, बहुत पुराना हो गया, आपको ठीक कराना है, तो उसके रिनोवेशन के लिए आपको ये जो लोन्स है वो प्रोवाइड करता है। समझ में आ गया। अब देखिए Housing Finance Companies को कंपनीज एक्ट 1956 या जो 2013 का एक्ट है उसके तहत इसको गवर्न किया जाता है। ओके, अब Housing Finance Companies को initially national housing bank regulate करता था। Okay, this is very important point. तो Housing Finance Companies को पहले नेशनल हाउसिंग बैंक रेगुलेट करता था, जो रेगुलेटरी पावर था वो पहले नेशनल हाउसिंग बैंक के पास था, ओके, एनएचबी के पास था। लेकिन 2019 में जो ये रेगुलेटरी पावर है वो नेशनल हाउसिंग बैंक से शिफ्ट कर दिया गया था आरबीआई को। तो अब जो Housing Finance Companies का रेगुलेशन है वो कौन करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे एक टर्म आया है नेशनल हाउसिंग बैंक, इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं क्योंकि प्रोविजंस में आपको बहुत बार ये देखने को मिलेगा। देखिए नेशनल हाउसिंग बैंक क्या है, तो ये सिंपली क्या करता है, हमारे देश के अंदर जो Housing Finance Companies है उसको ये रजिस्टर करता है, उसको ये सुपरवाइज करता है ऑन साइट और ऑफ साइट मैकेनिज्म के थ्रू। ऑन साइट मैकेनिज्म का मतलब क्या है कि फिजिकली ये उसके ऊपर निगरानी रखता है, और ऑफ साइट मैकेनिज्म का मतलब क्या है कि ऑनलाइन जो Housing Finance Companies के द्वारा इसके पास डेटा रिपोर्ट सबमिट किया जाता है उसको ये देखता है, और ये जो भी दूसरा रेगुलेटर है उसके साथ कोऑर्डिनेट करके जो भी Housing Finance Companies है उसको ओवरसी करता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे जो नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट है उसको 1988 में सेटअप किया गया था नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट 1987 के तहत। और ये जो नेशनल हाउसिंग बैंक है वो किसके जुरिस्डिक्शन में आता है, कौन से मिनिस्ट्री के जुरिस्डिक्शन में आता है, तो ministry of finance government of India के जुरिस्डिक्शन में ये आता है। ओके, अब यहाँ पे अगर हम बात करें कुछ Housing Finance Companies के बारे में, तो जो ये आपका नेशनल हाउसिंग बैंक है उसके ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने ये लिया है। तो आप देख सकते हैं कि एसेट साइज के हिसाब से ये top ten Housing Finance Companies है हमारे देश के अंदर। ओके, तो इनमें से कुछ का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा। सबसे पहला क्या है, L I C housing finance limited, housing and urban development corporation limited, Piramal capital and housing finance limited, Aadhaar housing finance limited, I F L how home finance limited. तो ये सब क्या है हमारे देश के अंदर Housing Finance Companies है। ओके, समझ में आप आ गया आपको Housing Finance Companies क्या करता है, घर परचेज करने के लिए, कंस्ट्रक्ट करने के लिए, उसके रिनोवेशन के लिए हमें जो लोन्स है वो प्रोवाइड करता है। इसको पहले नेशनल हाउसिंग बैंक रेगुलेट करता था, 2019 से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसको रेगुलेट करता है। और जो नेशनल हाउसिंग बैंक है वो क्या करता है, तो वो जो भी हमारे देश के अंदर Housing Finance Companies है उसको ये रजिस्टर करता है, लाइसेंस प्रोवाइड करता है, उसको ये सुपरवाइज करता है। ओके, और वो ministry of finance government of India के अंदर आता है। समझ में आ गया। अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। ओके, देखिए देखिए 2020 में जो सर्कुलर एक इशू किया गया था उसमें ही आरबीआई ने अनाउंस कर दिया था कि जो Housing Finance Companies है और जो NBFCs है उसके लिए जो रेगुलेशन एप्लीकेबल है उसको हार्मोनाइज किया जाएगा। मतलब कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के लिए जो रूल्स है, रेगुलेशंस है, उसको NBFCs के लिए जो रूल्स है, रेगुलेशंस है उसके साथ अलाइन किया जाएगा, सिमिलर किया जाएगा, एक यूनिफॉर्म सेट ऑफ रूल्स को लाया जाएगा। ओके, लेकिन यहाँ पे आरबीआई ने तभी ये बोल दिया था कि ऐसा फेज्ड मैनर में किया जाएगा आने वाले दो सालों में, ताकि जो ये ट्रांजिशन होगा Housing Finance Company NBFCs को जो नए रूल में शिफ्ट करना होगा तो उसमें उनको कम से कम जो इंटरप्शन है उसका सामना करना पड़े, उनका जो नॉर्मल ऑपरेशन है वो कम से कम डिस्टर्ब हो, इसके लिए। ओके, अब यहाँ पे क्या किया गया है, तो ये तो पहले ही हमने देख लिया था, पहले ही मैंने आपको बता दिया था कि 2019 में जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है उसका जो रेगुलेशन है, जो रेगुलेटरी पावर है, वो नेशनल हाउसिंग बैंक से शिफ्ट कर दिया गया था, किसको, रिजर्व बैंक को शिफ्ट कर दिया गया था। ओके, अब उसके बाद से ना बहुत सारा ऐसा रेगुलेशन इशू किया गया है जिसमें कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनी को as a category of NBFC के तौर पे ट्रीट किया गया है। ओके, तो यहाँ पे इसी पॉलिसी के साथ कंसिस्टेंट रहने के लिए जो भी रूल है, रेगुलेशन है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज और NBFCs के लिए, उसको यहाँ पे एनालाइज किया गया है ताकि इसको हार्मोनाइज किया जा सके। और यहाँ पे जो रूल्स रेगुलेशन को एनालाइज किया गया है इसको हार्मोनाइज करने के लिए, तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का जो स्पेशलाइज्ड नेचर है, अब इसका स्पेशलाइज्ड नेचर क्या है, ये हाउसिंग लोन्स प्रोवाइड करता है, राइट। एनबीएफसी का अलग काम है, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का अलग काम है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी स्पेसिफिकली जो हाउसिंग लोन्स होता है वो प्रोवाइड करता है, लेकिन एनबीएफसी क्या है, ये ऐसा तो नहीं है कि स्पेसिफिकली हाउसिंग लोन्स ही NBFCs प्रोवाइड करता है, ये अलग अलग तरह का लोन प्रोवाइड करता है, राइट। तो यहाँ पे हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का जो स्पेशलाइज्ड नेचर है उसको ध्यान में रख करके यहाँ पे रिव्यू किया गया था। ओके, और जो भी एग्जिस्टिंग रूल्स है, रेगुलेशंस है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के ऊपर जो एप्लीकेबल होता है, जो कि master direction NBFC housing finance company Reserve Bank of India directions 2021 के अंदर मेंशन है, तो उसको यहाँ पे रिव्यू किया गया और यहाँ पे जो रिवाइज्ड रेगुलेशन है उसको इशू किया गया है। ओके, और देखिए साथ ही में यहाँ पे जो कुछ कुछ रूल्स है, रेगुलेशंस है जो कि NBFCs के ऊपर एप्लीकेबल होता है, उसको भी यहाँ पे रिव्यू किया गया है और रिवाइज्ड रेगुलेशंस इशू किया गया है। तो जो भी हम रिवाइज्ड रेगुलेशंस के बारे में बात करने वाले हैं वो 1 जनवरी 2025 से एप्लीकेबल होगा। ओके, तो फर्स्ट जनवरी 2025 से जो भी हम रूल रेगुलेशंस के बारे में, रिवाइज्ड रूल रेगुलेशन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल होगा, NBFCs के ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो वो फर्स्ट जनवरी 2025 से एप्लीकेबल होगा, ये बिल्कुल याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे जो भी चेंजेस हुआ है उसके हिसाब से इन सब मास्टर डायरेक्शन को लाने के लिए इसको मॉडिफाई कर दिया गया है। ओके, नाउ देखिए सबसे पहले तो जो रिवाइज्ड रेगुलेशन है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ से एक एक प्रोविज़न बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, और कहीं पे अगर कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा तो वो भी मैं आपको बता दूंगी कि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। ओके, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। ओके, तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे वैसा हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज जो कि पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, तो उसके लिए यहाँ पे गाइडलाइंस बताया गया है। तो अभी जो भी हम रूल रेगुलेशंस के बारे में बात करने वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ वैसे हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल होगा जिसके पास सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करने का, होल्ड करने का। ठीक है, अब देखिए अभी क्या है ना कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज जो कि लोगों से पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, तो उसके लिए जो रूल्स है, जो रेगुलेशंस है, वो काफ़ी आसान है। अगर आप इसको वैसे NBFC से कंपेयर करेंगे, जो डिपॉजिट टेकिंग NBFC होता है उसके लिए जो रूल्स है, रेगुलेशंस है, उससे कंपेयर करेंगे तो Housing Finance Companies जो कि Public Deposit Accept करता है उसके लिए जो रूल रेगुलेशन है वो काफ़ी आसान है। ओके, लेकिन यहाँ पे जो अलग-अलग कैटेगरी का NBFC है, ओके, जो कि डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, उसके लिए जो regulatory कंसर्न्स हैं, जो रूल्स हैं, वो सेम है। तो इसी को ध्यान में रख करके यहाँ पे क्या फैसला लिया गया है कि जो Housing Finance Companies है उसको भी NBFCs, जो डिपॉजिट टेकिंग NBFCs है उसके लिए जो रूल रेगुलेशंस है, जो रेगुलेटरी रिजाइम है, उसके अंदर ला दिया गया है। मतलब कि अब Housing Finance Companies को भी, जो deposit taking Housing Finance Companies है उसको भी जो डिपॉजिट टेकिंग NBFCs के लिए रेगुलेटरी रिजाइम है उसके अंदर ला दिया गया है। और जो 2016 का एक मास्टर डायरेक्शन है, master direction NBFC acceptance of public deposit reserve bank directions two, uh, 2016, तो उसके अंदर जो यूनिफॉर्म prudential parameters, uh, मेंशन है वो अब Housing Finance Companies के ऊपर भी एप्लीकेबल होगा। ओके, तो जो भी रेगुलेशंस अभी हम देखने वाले हैं वो सब किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा? Housing Finance Companies जो कि Public Deposit Accept करता है और होल्ड करता है। ओके, नाउ देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे maintenance of minimum percentage of liquid asset को लेकर के प्रोविज़न है Housing Finance Companies के लिए। तो अभी क्या है कि नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट 1987 के सेक्शन 29 बी के तहत जो डिपॉजिट टेकिंग NBFC है उसके पास जो भी Public Deposit है उसका 13% उसको लिक्विड एसेट के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। लिक्विड एसेट क्या हो गया? कैश हो गया, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होता है वो हो गया, जिसको आप इजीली कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो लिक्विड एसेट में कैश तो आता ही आता है, कैश तो खुद ही लिक्विड एसेट है। इसके अलावा ऐसा सिक्योरिटीज़ आता है जिसको कि आसानी से आप कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जो डिपॉजिट टेकिंग NBFC है ना, उसके पास जो भी Public Deposit है उसका 13% उसको हमेशा लिक्विड एसेट के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। Let's say कि कोई Housing Finance Company है और उसके पास जो टोटल Public Deposit है वो let's say कि 100 करोड़ है, तो इसका 13% कितना हुआ? 13 करोड़ हुआ। तो 13 करोड़ के वैल्यू का जो लिक्विड एसेट है वो Housing Finance Company को इस केस में हमेशा अपने पास मेंटेन करके रखना होता है। ओके, अभी ये प्रोविज़न है। अब यहाँ पे फैसला क्या लिया गया है, यहाँ पे जो भी deposit taking Housing Finance Companies है उसको बोला गया है कि वो ऑन गोइंग बेसिस पे जो उसका Public Deposit है उसका 15% लिक्विड एसेट के फॉर्म में मेंटेन करके रखेंगे। मतलब कि पहले कितना था, 13% था, अभी इसको बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, 15% कर दिया गया है। नाउ देखिए यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो maintenance of minimum percentage of liquid asset था, जो कि पहले थर्टीन परसेंट था, उसको अभी बढ़ा करके फिफ्टीन परसेंट कर दिया गया है, तो ये तुरंत से एप्लीकेबल हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो अभी नियम है ना, इसको फेज्ड मैनर में मतलब इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ओके, तो किस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पूरा चार्ट है, इसको ध्यान से समझिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। ओके, तो देखिए अभी क्या प्रोविज़न है, अभी कोई Housing Finance Company है, ओके, उसका जो भी Public Deposit है उसका 6.50% इसको अनइनकम्बर्ड गवर्नमेंट अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ ऐसा सिक्योरिटीज़ होता है जो कि प्लेज्ड नहीं है, उसके ऊपर उसको कोलेट्रल के तौर पे इस्तेमाल नहीं किया गया, उसके ऊपर किसी भी तरह का, तरह का बर्डन नहीं है। तो अभी क्या प्रोविज़न है कि Housing Finance Companies का जो भी Public Deposit होता है उसका 6.50% उसको अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। ओके, मतलब कि अगर 100 करोड़ उसका Public Deposit है तो, अ, 6.50 करोड़ वैल्यू का जो अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ है उसको उस फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। ओके, और टोटल liquid asset उसको उसके Public Deposit का 13% मेंटेन करके रखना होता है। तो इस 13% के अंदर ये जो अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ है वो भी आ जाता है। मतलब कि टोटल उसको 13 करोड़, अ, अगर उसका 100 करोड़, अ, अ, Public Deposit है तो टोटल इसको 13 करोड़ जो liquid asset है उसके फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है और उसमें ये जो 6.50 करोड़ है वो भी शामिल रहता है। ओके, समझ में आ गया। अभी ये करेंट नॉर्म्स है। अब बोला क्या जा रहा है कि 1 जनवरी 2025 तक ये जो अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ है 6.50% वो बढ़ के कितना हो जाना चाहिए, 8% हो जाना चाहिए। यानी कि 1 जनवरी 2025 तक जो Housing Finance Companies है उसको ये इंश्योर करना होगा कि उसका जो Public Deposit है उसका 8% अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ के फॉर्म में है। ओके, और टोटल liquid asset उसका इस डेट तक 14% हो जाना चाहिए और इस 14% में ये जो अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ है वो भी शामिल होगा। Is this clear? इसके बाद यहाँ पे 1 जुलाई 2025 तक ये जो अनइनकम्बर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज़ है तो वो उसके Public Deposit का 10% हो जाना चाहिए। ओके, और जो टोटल liquid asset है वो उसके Public Deposit का 15% हो जाना चाहिए। समझ में आया? तो करेंट नॉर्म अभी क्या है, अभी अगर हम तो अभी अगर हम सिर्फ उसके Public Deposit का टोटल liquid asset का जो रिक्वायरमेंट है वो देखिए तो क्या है करेंटली अभी 13% है। ओके, 1 जनवरी 2025 तक इसको कितना करना है, Housing Finance Companies को 14% करना है। ओके, और 1 जुलाई 2025 तक ये कितना हो जाना चाहिए, 15% हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से जो maintenance of minimum percentage of liquid asset है वो पहले 13% था और अभी इसको बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, 15% कर दिया गया है। तो इस तरीके से इसको फेज्ड मैनर में इंप्लीमेंट किया जाएगा। समझ में आ गया, ताकि Housing Finance Companies को दिक्कत ना हो। ओके, ये प्रोविजन समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रोविजन देखते हैं।
अब देखिए जो भी हमने लिक्विड एसेट के बारे में बात किया तो उसका सेफ कस्टडी बहुत ज़रूरी है, राइट। वो सेफली कहीं पे स्टोर हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी क्या करता है, जैसे कि स्केड्यूल कमर्शियल बैंक हो गया, स्केड्यूल कमर्शियल बैंक के पास वो जो लिक्विड एसेट रहता है उसको स्टोर करके रखता है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि, अ, जो आपका 2016 का मास्टर डायरेक्शन है, master direction NBFC Acceptance of Public Deposit Reserve Bank directions 2016, तो इसके पैराग्राफ 33 के अंदर जो इंस्ट्रक्शंस है safe custody of liquid asset को लेकर के, तो वही इंस्ट्रक्शन सब जो deposit taking housing finance companies है उसके ऊपर भी एप्लीकेबल होगा। और अभी तक क्या होता था, अभी तक हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज 2021 का जो मास्टर डायरेक्शन था इसके लिए, उसके अंदर पैराग्राफ 40 के अंदर जो रेगुलेशंस था उसके, उसको फॉलो करता था safe custody of liquid asset को लेकर के। तो ये इसको रिपील कर दिया गया। ओके, ये जो सेकंड पैराग्राफ आप देख रहे हैं, para 40 of master direction NBFC housing finance company reserve bank directions 2021, तो इसको रिपील कर दिया गया। ओके, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रोविजन देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनी लोगों से जितना पैसा ले रहा है उसके पास उतना ही पैसा हो, उसके पास उतना एसेट हो, उससे ज़्यादा या फिर उसके बराबर में उसके पास एसेट हो। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हर समय उसका, उसने जितना पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट किया है उसके लिए उसके पास फुल एसेट कवर हो, उसके इक्वल में या फिर उससे ज़्यादा। ओके, जैसे कि मान लीजिए कोई हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, उसने लोगों से 100 करोड़ रुपया डिपॉजिट के तौर पे एक्सेप्ट किया है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि उसका जो टोटल एसेट है उसका वैल्यू 100 करोड़ या उससे ज़्यादा हो। अब किसी भी कंडीशन में अगर हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज का जो एसेट है वो उसके पब्लिक डिपॉजिट से कम हो जाता है, नीचे चले जाता है, मान लीजिए उसका जो पब्लिक डिपॉजिट है वो 100 करोड़ है, ओके, और उसका जो टोटल एसेट है वो जैसे कि 80 करोड़ है या फिर 90 करोड़ है, तो इसके बारे में उसको इन्फॉर्म करना पड़ेगा नेशनल हाउसिंग बैंक को, एनएचबी को इसको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। ठीक है, समझ में आ गया। आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे rating of deposit, ceiling on quantum of deposit and period of deposit को लेकर के प्रोविजन है। तो सबसे पहले कोई हाउसिंग फाइनेंस कंपनी कब एलिजिबल होगा लोगों से पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करने के लिए, तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि कोई हाउसिंग फाइनेंस कंपनी अगर वो एलिजिबल होना चाहता है लोगों से पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करने के लिए, तो यहाँ पे उसको कम से कम साल में एक बार minimum investment grade, uh, credit rating obtain करना होगा। ओके, और किसी भी कंडीशन में अगर उसको जो रेटिंग मिला हुआ है वो मिनिमम इन्वेस्टमेंट ग्रेड से नीचे चले जाता है, तो इस केस में हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, अ, जो उसका एग्जिस्टिंग डिपॉजिट है उसको रिन्यू नहीं करेगा, ना ही तो वो फ्रेश डिपॉजिट लोगों से एक्सेप्ट करेगा, तब तक नहीं करेगा जब तक कि वो फिर से जो इन्वेस्टमेंट ग्रेड क्रेडिट रेटिंग है वो ऑब्टेन ना कर ले। ओके, तो ये यहाँ पे रेटिंग ऑफ डिपॉजिट्स को लेकर के है, मतलब कि कब कोई, अ, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी एलिजिबल होगा जो पब्लिक डिपॉजिट है वो एक्सेप्ट करने के लिए। ठीक है, नाउ देखिए यहाँ पे कोई Housing Finance Company है, वो मैक्सिमम कितना डिपॉजिट लोगों से एक्सेप्ट कर सकता है, तो उसके ऊपर सीलिंग है। ओके, तो अभी तक क्या है ना, जो डिपॉजिट टेकिंग NBFC है उसका जो ओन्ड फंड होता है उसके थ्री टाइम्स वो Public Deposit Accept कर सकता था। मतलब कि अगर किसी Housing Finance Company का ओन फंड हंड्रेड करोड़ का है तो वो मैक्सिमम थ्री हंड्रेड करोड़ Public Deposit लोगों से एक्सेप्ट कर सकता था। तो यहाँ पे इसको रिड्यूस करके वन पॉइंट फाइव टाइम्स कर दिया गया है, यानी कि अब वो अगर उसका Public Deposit हंड्रेड करोड़ का है तो वो मैक्सिमम वन फिफ्टी करोड़ ही Public Deposit लोगों से एक्सेप्ट कर सकता है। समझ में आ गया? अब देखिए जो deposit taking Housing Finance Company है, अब ये नियम तो अभी आया है, लेकिन बहुत सारा deposit taking Housing Finance Company है जो कि इस लिमिट से ज़्यादा जो Public Deposit है वो होल्ड किया होगा, राइट। तो यहाँ पे आ, जो भी deposit taking Housing Finance Company है जो कि ये जो रिवाइज्ड लिमिट है इससे ज़्यादा Public Deposit होल्ड किया हुआ है, तो वो आ, कोई भी फ्रेश Public Deposit Accept नहीं करेगा या फिर एग्जिस्टिंग उसके पास जो डिपॉजिट होगा उसको वो रिन्यू नहीं करेगा, तब तक ये दोनों चीज़ नहीं करेगा जब तक कि वो जो रिवाइज्ड लिमिट है उसको कंप्लाई करने के लिमिट में ना आ जाए। ओके, उसके बराबर वो ना आ जाए, ठीक है। लेकिन जो एग्जिस्टिंग एक्सेस डिपॉजिट होगा, मतलब जो लोग पहले से उस Housing Finance Company के अंदर डिपॉजिट उन्होंने किया होगा, तो उस डिपॉजिट के ऊपर जो रीपेमेंट सॉरी उस डिपॉजिट के ऊपर जो इंटरेस्ट है जिस हिसाब से तय हुआ था उस हिसाब से Housing Finance Company को उसके ऊपर इंटरेस्ट देना होगा जब तक कि वो मैच्योर नहीं हो जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास जो स्लाइड है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी क्या नियम है ना, अभी Housing Finance Company कम से कम एक साल के लिए Public Deposit Accept कर सकता है या फिर इसको रिन्यू कर सकता है, और मैक्सिमम वो दस साल के लिए Public Deposit Accept कर सकता है या फिर इसको रिन्यू कर सकता है। ओके, तो यहाँ पे मंथ्स में मेंशन है कि मिनिमम ट्वेल्व मंथ्स के लिए कर सकता है और मैक्सिमम वो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी मंथ्स के लिए कर सकता है, ठीक है। मतलब कि कम से कम वो एक साल के लिए Public Deposit Accept कर सकता है या फिर पहले से उसके पास जो डिपॉजिट है उसको वो रिन्यू कर सकता है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा वो दस साल के लिए ऐसा कर सकता है। किसी भी कंडीशन में दस साल से ज़्यादा पीरियड के लिए वो Public Deposit Accept नहीं कर सकता है या फिर इसको रिन्यू नहीं कर सकता है। अभी ये प्रोविज़न है। ओके, नाउ देखिए यहाँ पे फैसला क्या लिया गया है, यहाँ पे बोला गया है कि अब जो Housing Finance Companies है ना वो मैक्सिमम पाँच साल के लिए ही Public Deposit Accept कर सकता है या फिर इसको रिन्यू कर सकता है। तो दस साल से घटा करके कितना कर दिया गया है, यहाँ पे पाँच साल कर दिया गया है। ओके, तो यहाँ पे मंथ्स में मेंशन है कि मंथ्स में यहाँ पे मेंशन है कि कम से कम ट्वेल्व मंथ के लिए जो Public Deposit है वो एक्सेप्ट या रिन्यू कर सकता है और मैक्सिमम सिक्सटी मंथ्स के लिए जो Public Deposit है वो एक्सेप्ट या रिन्यू कर सकता है। किसी भी कंडीशन में सिक्सटी मंथ से ज़्यादा पीरियड के लिए वो Public Deposit accept नहीं कर सकता है। ओके, लेकिन जो एग्जिस्टिंग डिपॉजिट है जिसका मैच्योरिटी सिक्सटी मंथ से ज़्यादा है, पाँच साल से ज़्यादा जिसका मैच्योरिटी है, तो उसके ऊपर जो भी एग्जिस्टिंग रीपेमेंट प्रोफाइल है उसके हिसाब से उसका रीपेमेंट होगा। ओके, ऐसा नहीं है कि कोई Housing Finance Company है उसके अंदर आपने दस साल का एफडी कराया है तो ऐसा नहीं है कि ये नियम आने के बाद जो Housing Finance Company है वो आपको बोलेगा कि आप अपना पैसा वापस ले लीजिए, हमें अलाउड नहीं है, नियम के हिसाब से हम दस साल तक के लिए डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकते। नहीं, ऐसा नहीं होगा। जो एग्जिस्टिंग डिपॉजिट है जिसका मैच्योरिटी सिक्सटी मंथ से ज़्यादा है, पाँच साल से ज़्यादा है, तो उसका रीपेमेंट जो भी एग्जिस्टिंग रीपेमेंट प्रोफाइल होगा उस हिसाब से ही होगा। ठीक है, ये वाला भी प्रोविजन समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। नाउ देखिए जो अनकोटेड शेयर्स होता है, अनकोटेड शेयर्स का मतलब क्या होता है? जो शेयर्स रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्टेड नहीं है, बेसिकली अनलिस्टेड शेयर्स का यहाँ पे बात हो रहा है। तो अनलिस्टेड शेयर्स के अंदर जो इन्वेस्टमेंट होता है वो एक लिमिट तक ही हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे डिपॉजिट टेकिंग नॉन बैंकिंग जो फाइनेंशियल कंपनीज है तो वो अनकोटेड शेयर्स के अंदर एक लिमिट तक ही जो इन्वेस्टमेंट है वो कर सकता है, उसके इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस है। अब इस तरह का रिस्ट्रिक्शंस जो deposit taking Housing Finance Companies है अभी उसके ऊपर नहीं है, लेकिन डिपॉजिट टेकिंग हाउसिंग फाइनेंस के लिए वो कैपिटल मार्केट में कितना इन्वेस्टमेंट कर सकता है, कैपिटल मार्केट में उसका एक्सपोजर कितना होगा, उसके लिए ज़रूर लिमिट है कि बॉन्ड्स में, शेयर्स में वो कितना इन्वेस्टमेंट कर सकता है, उसके लिए लिमिट है जिसके बारे में master direction NBFC housing finance company reserve bank direction twenty twenty one के पैराग्राफ ट्वेंटी थ्री में मेंशन है। तो यहाँ पे क्या फैसला लिया गया है, यहाँ पे बोला गया है कि कोई deposit taking housing finance company है तो deposit taking housing finance company उसका अनकोटेड शेयर्स में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना हो सकता है, अनलिस्टेड शेयर्स में उसका मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना हो सकता है, इसके लिए वो एक board approved internal limit fix करेगा। और ये जो ये इंटरनल लिमिट फिक्स करेगा तो ये ऐसा नहीं है कि अलग होगा ये इंटरनल लिमिट, उसका जो ओवरऑल लिमिट होगा, सब लिमिट होगा एक्सपोजर के लिए कैपिटल मार्केट के अंदर, तो उसके अंदर ये लिमिट होगा। ठीक है, समझ में आ गया ये वाला भी प्रोविजन। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ तक जो भी प्रोविजंस के बारे में हमने बात किया था वो सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, जो डिपॉजिट टेकिंग NBFC है वैसा, सॉरी, जो deposit taking housing finance companies है वैसा Housing Finance Companies जिसके पास सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है Public Deposit accept करने का, होल्ड करने का, सिर्फ उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमने बात किया था कि पब्लिक, अ, डिपॉजिट का, उसके पास जो टोटल Public Deposit होगा उसका कितना परसेंट उसको, अ, लिक्विड एसेट के फॉर्म में अपने पास ऑनगोइंग बेसिस पे मेंटेन करके रखना होगा, तो उसके लिए जो प्रोविजन था ना वो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे हम क्या बात करने वाले हैं। अब यहाँ पे वेट अ सेकेंड, ओके, अब यहाँ पे हम अदर इंस्ट्रक्शंस के बारे में बात करने वाले हैं जो कि जितना भी Housing Finance Companies है उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। ओके, तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे अभी जो NBFCs है, NBFCs अभी उसका जो अलग-अलग रिस्क होता है उसको वो हेज कर सकता है। अलग-अलग जो, अ, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल है जिसको हम डेरिवेटिव्स बोलते हैं, तो एनबीएफसी अभी डेरिवेटिव्स का इस्तेमाल करके जो रिस्क होता है उसका, उसको वो हेज कर सकता है, उसको वो कम कर सकता है और साथ ही में एनबीएफसी को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड भी इशू कर सकता है। तो यहाँ पे जिस तरीके से NBFCs ऐसा कर सकता है, Housing Finance Companies को भी इसके लिए अलाउ कर दिया गया है। तो अब Housing Finance Companies उसके द्वारा जो भी ऑपरेशंस किया जाता है उससे जो रिस्क अराइज होता है, जो अलग-अलग तरह का रिस्क रहता है, उसको वो हेज कर सकता है डेरिवेटिव्स का इस्तेमाल करके और साथ ही में वो को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड भी इशू कर सकता है। को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड क्या होता है? कोई बैंक है या फिर कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, उसके साथ, अ, वो किसी नॉन बैंक एंटिटी के साथ मिलकर के जो क्रेडिट कार्ड इशू कर रहा है तो वो को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड होता है। उस तरह के क्रेडिट कार्ड के ऊपर उस बैंक का भी लोगो होता है और उस नॉन बैंक एंटिटी का भी लोगो होता है। तो यहाँ पे Housing Finance Companies को दो चीज़ों के लिए अलाउ कर दिया गया है। सबसे पहला तो वो अपने रिस्क को हेज कर सकता है, जो भी अलग-अलग तरह का डेरिवेटिव्स है उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। जो भी अलग-अलग तरह का डेरिवेटिव्स होता है, ऑप्शंस, फ्यूचर्स, तो इन सब का इस्तेमाल करके वो रिस्क को हेज कर सकता है, रिस्क को कम कर सकता है और वो को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड भी इशू कर सकता है। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों, यहाँ पे फैसला लिया गया है Housing Finance Companies को इन दोनों चीज़ों के लिए अलाउ कर दिया गया है। ओके, नाउ इसी को डिटेल में यहाँ पे समझाया गया है। तो देखिए यहाँ पे Housing Finance Companies को अलाउ कर दिया गया है कि वो जो एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव्स होता है उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। अब देखिए डेरिवेटिव्स के बारे में हम पहले भी बहुत बार बात कर चुके हैं डिटेल में। यहाँ पे अगर हम उतना डिटेल में जाएंगे तो जो प्रोविजंस है उससे हम उसको हम अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे जितना ज़रूरी है मैं बस आपको उतना बताती हूँ। कभी और कोई सर्कुलर आएगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ डेरिवेटिव्स के ऊपर फोकस होगा, तो जैसे हम पहले इसको डिस्कस कर, कर चुके हैं वैसे भी हम इसको आगे भी डिस्कस कर लेंगे। ओके, अभी के लिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो Housing Finance Companies है वो एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव्स में पार्टिसिपेट कर सकता है। Now exchange traded currency derivatives क्या होता है? तो डेरिवेटिव्स तो आपको पता होगा, डेरिवेटिव्स ऐसा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका वैल्यू किसी दूसरे एसेट के ऊपर डिपेंड करता है, राइट। जैसे कि मान लीजिए ना एक, अ, डेरिवेटिव है जिसका जो अंडरलाइंग एसेट है वो इंटरेस्ट रेट है, तो जब जब इंटरेस्ट रेट में फ्लक्चुएशन आएगा, इंटरेस्ट रेट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, तब तब वो जो डेरिवेटिव है, वो जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है उसका जो वैल्यू है उसमें भी फ्लक्चुएशन आएगा। तो डेरिवेटिव्स बेसिकली ऐसा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका वैल्यू किसी दूसरे एसेट के ऊपर डिपेंड करता है। नाउ ये एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव क्या है? तो एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव ऐसा फाइनेंशियल ऐसा फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट होता है, जैसे कि फ्यूचर्स हो गया, ऑप्शंस हो गया, जिसका जो वैल्यू रहता है वो करेंसी एक्सचेंज रेट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर करेंसी एक्सचेंज रेट में वन डॉलर इक्वल टू कितना इंडियन रुपीज़ होता है, तो ये जो करेंसी एक्सचेंज रेट होता है, जब जब इसमें फ्लक्चुएशन आता है तो ये जो करेंसी डेरिवेटिव्स है इसके वैल्यू में भी क्या आता है, चेंजेस आता है। और क्योंकि इसका जो ट्रेडिंग है वो रेगुलेटेड एक्सचेंजेस के ऊपर होता है, इसीलिए इसको एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव्स बोला जाता है। ओके, तो जो भी कंपनीज है अलग-अलग, उसको करेंसी फ्लक्चुएशन के वजह से जो नुकसान हो सकता है उससे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वो इस तरह का डेरिवेटिव्स का इस्तेमाल करता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो Housing Finance Companies है वो एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव्स में पार्टिसिपेट कर सकता है, जो भी उसका अंडरलाइंग एक्सपोजर्स है। जैसे कि मान लीजिए अगर हम बात करें लेट्स से कि कोई Housing Finance Company है, ओके, उसने ना डॉलर में फंड बोरो किया है, लेकिन भारत के अंदर वो जो लोन देता है लोगों को वो इंडियन रुपीज़ में देता है। तो अगर मान लीजिए कि पहले क्या था ना कि one dollar equal to let's say कि एट्टी रुपीज़ था, ओके, और अब one dollar equal to eighty five rupees हो गया है, तो यहाँ पे अब तो Housing Finance Companies को जो वो रुपीज़ में लोन दे रहा है, मतलब उसको ज़्यादा देना पड़ेगा, राइट। तो ये जो करेंसी फ्लक्चुएशन हो रहा है, ओके, करेंसी रेट में फ्लक्चुएशन हो रहा है, इसके वजह से जो उसको नुकसान हो सकता है, तो इससे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वो यहाँ पे ये जो एक्सचेंज ट्रेडेड करेंसी डेरिवेटिव्स है उसका इस्तेमाल कर सकता है। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो भी उसका अंडरलाइंग एक्सपोजर है, जैसे कि करेंसी एक्सपोजर, तो उससे अपने आप को वो हेज कर सकता है, और इसके लिए वो जो सेबी रिकॉग्नाइज्ड एक्सचेंजेस है उसके ऊपर जो इस तरह का डेरिवेटिव्स अवेलेबल है उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकता है एज अ क्लाइंट के तौर पे। एज अ क्लाइंट के तौर पे क्या मतलब है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए इस तरह के डेरिवेटिव्स का इस्तेमाल कर सकता है, प्रॉफिट अर्न करने के उद्देश्य से वो इस तरह का डेरिवेटिव का इस्तेमाल नहीं कर सकता है और उसको किसी का हेल्प लेना पड़ेगा, ब्रोकर इंटरमीडिएटरी का हेल्प लेना पड़ेगा, ओके, और ना ही तो वो किसी दूसरे के बिहाफ पे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकता है, ओके। अब देखिए यहाँ पे जितना भी Housing Finance Companies हैं तो वो करेंसी फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट कर सकता है। करेंसी फ्यूचर्स क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, देखिए ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट रहता है, इसमें ये तय होता है कि एक फ्यूचर डेट पे एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट के ऊपर स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ करेंसी को बाय या फिर सेल किया जाएगा, तो ये करेंसी फ्यूचर होता है। तो जो भी Housing Finance Companies है वो सब करेंसी फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट कर सकता है, इसको बाय कर सकता है, सेल कर सकता है, ओके, अपने आप को हेज करने के लिए। इसके अलावा जो non deposit taking Housing Finance Companies है जिसका एसेट साइज वन थाउजेंड करोड़ और इससे ज़्यादा है, सिर्फ वही non deposit taking Housing Finance Companies currency options में पार्टिसिपेट कर सकता है। नाउ करेंसी ऑप्शन क्या होता है, तो करेंसी ऑप्शन जो भी मान लीजिए कोई Housing Finance Company है उसने करेंसी ऑप्शंस को बाय किया है, तो यहाँ पे उसके पास राइट आ जाता है, ऑब्लिगेशन ही आता है, यहाँ पे उसके पास राइट आ जाता है कि वो एक।
वो एक सेट डेट से पहले या फिर एक सेट डेट को एक प्री डिटरमाइंड एक्सचेंज रेट के ऊपर स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ करेंसी को बाय या फिर सेल कर सकता है। ये उसके पास राइट आ जाता है। ओके, उसके ऊपर ऑब्लिगेशन नहीं रहता है कि उसको करना ही करना है उस डेट को, डजेंट मैटर कि उस समय जो करेंसी एक्सचेंज रेट है वो क्या चल रहा है। अगर उसके फेवर में चीज़ें चल रहा होगा तो वो चाहे तो उसने जो करेंसी ऑप्शन बाय किया है उसको वो एक्सरसाइज कर सकता है। ओके, और स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ करेंसी को एक प्री डिटरमाइंड एक्सचेंज रेट के ऊपर बाय या फिर सेल कर सकता है। लेकिन अगर चीज़ें उसके फेवर में नहीं चल रहा होगा तो वो उसको स्किप भी कर सकता है। ओके, तो ये क्या होता है, करेंसी ऑप्शंस होता है। तो यहाँ पे देखिए जो भी Housing Finance Companies है, जितना भी Housing Finance Company है वो करेंसी फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट कर सकता है, उसको बाय कर सकता है, सेल कर सकता है। लेकिन जब बात होता है करेंसी ऑप्शंस का तो इसमें सिर्फ जो non deposit taking Housing Finance Companies है जिसका एसेट साइज वन थाउजेंड करोड़ और इससे ज़्यादा है वही पार्टिसिपेट कर सकता है। ओके, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे करेंसी ऑप्शंस और फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट कर सकता है Housing Finance Companies, जो करेंसी एक्सपोजर है उसका, उससे जो आ, उसको नुकसान हो सकता है उससे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसके अलावा वो जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स होता है तो ये भी क्या है, डेरिवेटिव्स है। तो इसके अलावा जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स होता है उसमें भी वो पार्टिसिपेट कर सकता है, उसको बाय कर सकता है, सेल कर सकता है। नाउ इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स है क्या, तो देखिए इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स क्या होता है, ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें दो पार्टी रहता है, दो पार्टी एक फ्यूचर डेट के लिए एक इंटरेस्ट रेट को फिक्स करता है। ओके, एक एग्जांपल से समझते हैं तब आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कि एक Housing Finance Company है, उसको ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिन में जो इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाला है, तो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वो एक इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर लेता है और इसके तहत ना एक इंटरेस्ट रेट फिक्स हो जाता है दो पार्टीज़ के बीच में, लेट्स से कि फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट फिक्स हो गया। अब उस फ्यूचर डेट को अगर मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा होगा, मान लीजिए कि छः परसेंट है, सेवन परसेंट है, तो यहाँ पे जो Housing Finance Companies है जिसने कि इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया है, जिसने इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बाय किया है, तो यहाँ पे उसको बेनिफिट होगा। ओके, क्योंकि इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट सेट हुआ था, लेकिन मार्केट में लेट्स से कि उस डेट को इंटरेस्ट रेट कितना चल रहा है, सात परसेंट चल रहा है, तो यहाँ पे जो दो परसेंट का डिफरेंस है ना, ये डिफरेंस Housing Finance Company को मिलेगा, उसको यहाँ पे बेनिफिट होगा। लेकिन अगर चीज़ें इसके अलग जाता है, अगर उस डेट को जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट है वो लेट्स से कि पाँच परसेंट से नीचे रहता है, चार परसेंट हो जाता है, तीन परसेंट हो जाता है, तो मार्केट में तो कम इंटरेस्ट रेट के ऊपर लोन मिल रहा है, राइट। लेकिन यहाँ पे क्योंकि Housing Finance Company ने तो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर लिया है और इसमें फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट तय हो गया है, तो यहाँ पे इसको नुकसान होगा। यहाँ पे जो डिफरेंस होगा, मान लीजिए कि मार्केट में तीन परसेंट इंटरेस्ट रेट के ऊपर लोन मिल रहा है, तो यहाँ पे जो दो परसेंट का डिफरेंस है वो यहाँ पे Housing Finance Company को बियर करना पड़ेगा एज अ एक्सपेंस के तौर पे, एज अ लॉस के तौर पे, ठीक है। तो इस तरीके से जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स होता है इसका इस्तेमाल किया जाता है कंपनीज के द्वारा। इंटरेस्ट रेट में जो फ्लक्चुएशन आता है उसकी वजह से जो कंपनीज को नुकसान हो सकता है उससे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स का इस्तेमाल करता है। तो यहाँ पे बोला क्या जा रहा है कि जो भी Housing Finance Companies है वो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स जो कि रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे, सेबी द्वारा रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे अवेलेबल है, उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकता है। जो उसका अंडरलाइंग एक्सपोजर है उससे अ, अपने आप को हेज करने के लिए, ओके, उससे जो नुकसान उसको हो सकता है उसको कम करने के लिए एज अ क्लाइंट के तौर पे। मतलब क्या है इसका मतलब कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स है उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, ओके। ट्रेडिंग के पर्पज से इसमें वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है, ना ही तो किसी दूसरे एंटिटी के बिहाफ पे वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। सिर्फ एज अ क्लाइंट के तौर पे वो जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स है उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, जितना भी Housing Finance Companies है, ओके। इसके अलावा यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो non deposit taking Housing Finance Companies है जिसका एसेट साइज वन थाउजेंड करोड़ और इससे ज़्यादा है, ओके, जो भी उसका ऑडिटेड बैलेंस, बैलेंस शीट होगा इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का, तो वैसा non deposit taking Housing Finance Companies यहाँ पे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर मार्केट में पार्टिसिपेट कर सकता है रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर एज अ ट्रेडिंग मेंबर के तौर पे। तो नाउ यहाँ पे ऐसा जो non deposit taking Housing Finance Companies है जिसका एसेट साइज वन थाउजेंड करोड़ और इससे ज़्यादा है, वो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स में एज अ ट्रेडिंग मेंबर के तौर पे पार्टिसिपेट कर सकता है। इसका मतलब क्या है कि वो अपने बिहाफ पे तो ट्रेड एग्जीक्यूट कर ही सकता है, साथ ही में वो किसी दूसरे क्लाइंट के बिहाफ पे भी जो ट्रेड है उसको एग्जीक्यूट कर सकता है, ओके, और प्रॉफिट अर्न करने के उद्देश्य से भी वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। समझ में आ गया ये वाला प्रोविजन? आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या क्या देखा कि जो Housing Finance Companies है वो करेंसी फ्यूचर्स, करेंसी ऑप्शंस, इसके बाद इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स, इन सब में पार्टिसिपेट कर सकता है। अब यहाँ पे क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप को लेकर के है, तो जो Housing Finance Companies है वो क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप मार्केट में भी पार्टिसिपेट कर सकता है। नाउ ये क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप होता क्या है, इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप क्या है, ये, अ, क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप कॉन्ट्रैक्ट क्या है, ये एक फाइनेंशियल एग्रीमेंट होता है। इसमें क्या होता है, तो इसमें जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स है या फिर कॉर्पोरेट बॉन्ड्स है, इसके ऊपर जो डिफॉल्ट होने का रिस्क रहता है उससे ये उसके अगेंस्ट में इंश्योरेंस के तौर पे काम करता है। जैसे कि मान लीजिए दो पार्टी है, ओके, इसमें दो पार्टी रहता है, क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप एग्रीमेंट में दो पार्टी रहता है। एक पार्टी रहता है जो कि ये जो सी डी एस है उसको बाय करता है, जिसको हम लोग बायर ऑफ प्रोटेक्शन बोलते हैं। तो जो पहला पार्टी होता है वो क्या करता है, दूसरे पार्टी को जो इस सी डी एस को सेल कर रहा होता है, जिसको हम लोग सेलर ऑफ प्रोटेक्शन बोलते हैं, उसको ये पीरियोडिक फीस पे करता है, एक प्रीमियम पे, पे करता है, ओके। और उसके बदले में जो दूसरा पार्टी रहता है वो पहले पार्टी को ये एश्योरेंस देता है कि उसने जो, बॉन्ड्स है वो होल्ड किया हुआ है, अगर उसके ऊपर डिफ़ॉल्ट होगा तो जो दूसरा पार्टी है वो पहले पार्टी को यहाँ पे कंपनसेट करेगा। तो कुछ इस तरीके से जो क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप होता है वो काम करता है। तो यहाँ पे सिंपली क्या होता है कि जो बॉन्ड होल्डर के ऊपर रिस्क ऑफ डिफ़ॉल्ट रहता है उसको प्रोटेक्शन सेलर के ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। मतलब कि मान लीजिए ना कोई लेट्स से कि Housing Finance Company, ओके, और उसने ना किसी कंपनी का बॉन्ड में इन्वेस्ट किया हुआ, उसके पास बॉन्ड है, अब उसको ऐसा लग रहा है ना कि वो कंपनी डिफ़ॉल्ट करेगा, कंपनी बॉन्ड के ऊपर जो उसका रीपेमेंट बनता है वो नहीं करेगा, ओके, उस Housing Finance Company को यहाँ पे डर लग रहा है, तो वो Housing Finance Company क्या करेगा, वो इस तरीके का एक क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप बाय कर लेगा और इसके लिए वो सामने वाला जो पार्टी होगा, सामने वाले पार्टी को वो प्रीमियम पे करते रहेगा और बदले में सामने वाला पार्टी उसको एश्योरेंस देगा कि अगर आपने जो अपने पास बॉन्ड होल्ड किया हुआ है, अगर उसके ऊपर डिफ़ॉल्ट होता है, कंपनी आपको पैसा नहीं देता है, तो हम आपको पैसा देंगे। तो कुछ इस तरीके से क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप हेल्प करता है, ओके। तो यहाँ पे समझ में आ गया क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप क्या है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या फैसला लिया गया है।